जय द्वार कादिश मन्च पर विराजमान गुजरात के लोगपुरिय मुखमंत्री स्री विजय रुपानी जी केंद्र में मंत्री परिशत्य मेरे साथी स्रिमान नितिन गड़करी जी राज्य के उपमुख्य मंत्री स्री नितिन भाई पटेल पूर्वमुख्य मंत्री आनंदि बेन पटेल केंद्र में मंत्री परिशत्य के मेरे साथी स्री मन्सुख भाई मांडविया राज्य सरकार के मंत्री प्रिचिमन भाई सापरिया, जयेश रादरिया, जसा भाई बराट, यहां की साउसत, पूनम बेन, जुनागड के साउसत, राजेश भाई, राजसबाम हमारे साथी, चुनी भाई गोहिन, और हमारे यहां के विधायक, शीव, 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 पभुभा, और विशाल संख्या में पदारे हुए, मेरे प्यारे भाई और बेहनों, कि हम क्यों लागेज हैं, आज मैंने द्वारका का मूड़ी कुछ और देखा, चारो तरब उत्सा उमंग, जैसे एक नई चेतना, द्वारका में मैं अनुभाव कर रहा हूँ, मैं द्वारका बासियों का, रुदैसे अभिनंदन करता हूँ, उनका भनवात करता हूँ, आज द्वारका नगरी में जिस काम का आरंब हो रहा है, वो सिरफ बेट द्वारका में पहुँचने के लिए एक सिरफ ब्रीज नहीं है, सिरफ एक इट पत्थर लोहे से बनने वाली एक स्ट्रक्ट्रल व्यवस्ता ऐसा नहीं है, ये ब्रीज बेट द्वारका की सांस्कृतिक विरासर के साथ, उस हजानों साल पुराने नाते को जोडने की कड़ी के रूप में आज उसका कार्य हो रहा है, जब भी मैं बेट आया करता था और वहां के बीच को देखता था, निर्मल जल देखता था, तूरिजम की अपार संभावना ये देखता था, लेकिन भारत सरकार की तरब से, आप तो जानते हैं बुद्काल में भारत सरकार का गुजराट के परति प्यार कैसा था, कितनी कठिनाईयों से हम समय बिताते थे मुझे बराबर या भाए, जब बेट के लोगों की पर सिती देखता था, सूरज जलने से पहले ही सारे काम पूरे करने पड़ते थे, रात को आवा गवन बंद हो जाता था, और वो भी पानी के मार्क से ही आना जाना पड़ता था, मजबूरन जिन्द की गुजारनी पड़ती थी, अगर कोई अचानक बिमार हो जाए, और उसे अस्पताल पहुँचाना है, और अगर वो रात का समय हो तो कितनी दिक्कत होती थी, वो मेरे बेट के प्यारे भाई बेहने भली पाती जानते हैं, और इसलिए, एक ऐसी व्यवस्ता, जो देश भर से आने वाले, यात्रियों के लिए, एक बहुत बड़ी सौगाद हो, एक ऐसी व्यवस्ता, जो बेट के जागरीकों के लिए, जो सामाने उनकी जरुते हैं, उसको पूरे करने वाली हो, एक ऐसी व्यवस्ता, जो बेट से जुड़े हुए समुद्री तट के बीच को, एक बहुत बड़े टुरिजम के ख्षेत्र के रुप में विक्सित करने की संभावनाओं को बल दे, और अगर एक बार यात्रियों आए, तो ठाकुर जी के चरणों में सर जुका करके भाग जाए, तो उससे द्वारका की एकोनामी को ज़्यादा लाप नहीं होता, हजार दो हजार रुपए खर्च करता है, तो द्वारका के आर्थिक ववस्ता में गरीब से गरीब को रोजगार मिलता है, लोग द्वारी का आते हैं, वो बर्गवान द्वारका दिश्कीर कृपा से, लेकिन लोग द्वारी का में रुकेंगे वो अगर हम वेवस्ताइं खड़ी करेंगे तो रुकेंगे और इसलिए हमने विकास को वो प्राथफिक्ता दी है जहां यात्री आएं उनको रुकने का मन कर जाएं एक दो दिन बिताने का मत कर जाएं समुद्री की लहरों के सामने शाम बिताने का मन कर जाएं धलते हुए सूरत को देख करके मन प्रफुलित हो जाएं ये वातावन प्रदा करने के लिए निरंतर एक सरकार प्रयास कर रही है आज से आज दस साल पहले के द्वारिका की कल्पना कीजिए और आज के द्वारिका की कल्पना कीजिए कितना बदलाव आया और टुरिजम एक कौने में विकांस होने से नहीं होता है उसको कनेक्टिविटी चाहिए एक से दूसरा दूसरे से तीसरा तीसरे से चौथा जुड़ा हुआ होना चाहिए सारी दुनिया गीर लाइन देखने के लिए आज आती है लेकिन अगर गीर लाइन देखने के बाद पोरिबंदर और द्वारिका जाने के लिए अगर छे लाइन चार लाइन दो लाइन के बड़े रोड मिल जाते हैं तो यात्री को सुवीधा रायती है टुडिस का मन ललचाता है और जो गीर लाइन देखने आएगा वो द्वार का दिश के चरणों में भी आएगा ये स्थिती पैदा होनी चाहर और जो द्वार का दिश के चरणों में आएगा उसको भी गीर के सेर देखने गा मन कर जाए ऐस नेटवर्क उस प्रकार से बनाने की दिशा में मोडिफिकेशन किया है कि रोड तो बने, सुवीदा तो बने, गती तो आएं, लेकिन साथ साथ आर्थिक गतिविती के साथ उसका सीधा नाता होना चाहेगी, उस व्यवस्ता से आर्थिक गतिविती को ताकत मिलनी चाहेगी आज जो नेशनल हाईवे के चौड़ी करन का काम है, गड़ू तक, और जब भी मैं गड़ू को याद करता हूँ, तो मेरे मेरे बच्चू भाई याद आ जाते हैं बहुत पुराने हमारे कायर करता है, किसान लेकिन उनको इन सारी बातों का विचार मुनके मन में रहा करता था, कि आसा किया जाता अच्छा होगा, वो लगातार सोचते रहते हैं, आज इस गड़ू तक, इस रोड को, कि चौड़ाए की दिशा में, नेशनल हाईवे के बेंगे, एक भारी मात्रा में हम खर्च करने जा रहा है, आज इस एक कायरकम में और एक जिला मुख्य था और वैसे जामनगर जिनागर जिले को जोडता हुआ पोरमंदर जिले को जोडता हुआ करीब करीब छे हजार करोड रुप्यों की लागत का प्रोजेक्ट आप तलपना कर सकते हैं वो दिन याद कीजिए जब मादव जिबाई सोलंग की मुख्यमंत्री हुआ करते थे तो अखबार में पहले पन्ने पर एक तस्वीर छपी थी वो तस्वीर मुझे आज भी याद है तब तो मैं राजनिती में नहीं था मैं सामाजिक छेत्र में काम करता था जामनगर में जामनगर या जामनगर जीले में एक पानी की तंकी का उद्गाटन करने के लिए उस समय के मुख्यमंत्री मादव सिबाई आए अब ये उस समय की सरकारों की कलपणा और आज ये सरकार की कलपणा देखिए कि कैसा ब्रिज बनाते हैं कैसे रोड बनाते हैं एक पानी की तंकी के उद्गाटन करके पूरे पेज की अउटराइज मेंदारा पहले पेंट पर तस्वीर छप्रा उनके लिए विकास की सोचने की सीमा भी इतनी मर्यादित थी दुनिया बदल चुकी है और इस बदली हुई दुनिया में विकास को नई उचाईयों पर ले जा रहा हर भारतिय दुनिया के सामने सीनास्तान के खड़ा हो सके ऐसा हिंदुस्तान बनाने का सपना हर हिंदुस्तानी का है ये सपना सिर्फ नरेंद्र मोदी का नहीं है समा सो करोर देश वाचियों का सपना है मैं तो जरब आपने सपनों को रंग भरने के लिए उसको चरितार कर ले के लिए प्यास कर रहा हूं मेहनत कर रहा हूं अभी नितिन जी बता रहे थे ब्ल्यू एकोनामी के समझ में एक ऐसा अक्षेत्र है कि जो सामुद्रिक संपना को गुजरात की और देश की अर्थे ववस्ता में एक बहुत बड़ी तांकत देने का सामर्थ है सोला सो किलोमेटर का समुद्री तट गुजरात के पांस है हमारे मचवारे भाई बहन समुद्री तट पर रहते हैं ब्ल्यू एकोनामी की पूरी संभावना हमारे समुद्री तट पर है हम बंदरों के विकास करना चाहते हैं लेकिन हम बंदर आधारित विकास भी करना चाहते हैं पॉर्ट लेट डेवलप्मेंग हम वो इंफ्रसेक्टर बनाना चाहते हैं कि जो पंदरों को रोड से जोड़े रेल से जोड़े हवाई पट्टी से जोड़े बैर हाउसिंग हो कोर्ड स्टोरेज हो दुनिया के बाजार में भारत के किसानों द्वारा उत्पादिक चीजे वि देश के किसान को ज्यादा से ज्यादा किमत मिले इसके लिए इन विवस्ताओं को विच्षित करने के लिए एक के बाद एक कदम उठा रहे हैं हमने एक योजना बनाई है और वो भी मेरे मचवारे भाईयो बेहनों के लिए और वो ब्लू एकोनमी के तहद बनाई है और वो योजना है आज हमारा मचवारा माची मार जिसके पाँच छोटी छोटी बोट है वो लेकर के समंदर में फीसिंग के लिए जाता है दस बारा नोटिकल माईल से आगे जा नहीं पाता है और इतने इलाके में जितनी चाहिए उतनी मात्रा है में उतको मचली मिलती नहीं है वो गंटों तक मेहनत करता है फिर बाद में आधा जूरा भरकर के वापिस आ जाता है क्या मैं मेरे माचिमार भाईयों को ऐसी जिन्दगी जिन्दे के लिए मजबूर करूँ क्या मैं उनको उनके नसीप पे छोड़ दूँ क्या मेरे माचिमार भाईयों भेहनों को जिन्दगी में आगे बढ़ने के इच्छा नहीं होगी क्या क्या मेरे माचिमार भाईयों भेहनों को अपने बच्चों को अच्छी सिख्षा दिख्षा देने का मन नहीं करेगा क्या क्या मेरे माची मार भाई ये बहनों को जुगी जोपड़ी वाली जिंदगी से बहार रिकल करके अच्छी जिंदगी जीने का मंग करेगा के नहीं करेगा अगर वो करना है तो उसकी आर्थिक भड़ाने पड़ेगी उसका एंपावर करना पड़ेगा उसका ससक्ति करन करना पड़ेगा और इसलिए हमें एक ऐसी योजना लाए कि कुछ मत्छ मारे भाई भाई बहन हमारे इकट हो जाए सरकार उनको लोन देगी कम ब्याद से लोन देगी और देड़ करोड दो करोड की बड़ी बोट वो ला सके उसका प्रबंद करवाएगी और अगर वो देड़ करोड दो करोड की बड़ी बोट रखेगा तो दस बारा नोटिकल माईल से भी अंदर समंदर में जा करके वहाँ तो समंदर के बीतर भी मचलियों का सागर होता है डिप सी में वो अगर महां चला जाएगा जो काम उसको तीन दिन में करना होता है वो आधे एक दिन के अंदर पूरा करकर के तीन गुना चार गुना कमाई करने वाली व्यवस्ता लेकर के अपने किनारे पर वापिस आ सकता है और उसमे कोल्स लोडे समय सभी वह ववस्ता रहे इस प्रकार का प्रबन हम हमेरे माची मारोंकर बवस्ता देना चाहते हर माची मार भाइद का फायदा उठा सके इसके लिए हम इसको आगे बढ़ रहे हैं जो माची मार की जिंदगी बढ़ लेगा कंडला पोड कहो जीस प्रकार ते उसका ग्रोथ हुआ है जब मैं गुजरात का मुख्य मंत्री था तब भी कंडला पोड और हालत क्या थी वो मुझे परापता है हम भारत सरकार को कहते थे इसको प्रापता दीजिए एक आउसर है लेकिन उनके लिष्ट में कांडला बंदर नहीं था जब से भारत सरकार में हमें काम करने का आउसर मिला है हमने गुजरात के बंदरों के विकास पर भी उतना ही ज्यान दिया है और जिसके कारण आज कंडला का ग्रोथ पिछले 25 साल में नहीं हुआ इतना ग्रोथ तेजी से आज कंडला का हो रहा है और उसके कारण लोगों को रोजी रोटी मिलती है हमारा अलंग कितने सालों से अलंग की शिकायत रहती थी अलंग के विकास की चरचा रहती थी अलंग के हैजिण की चरचा रहती थी भावनगर का अलंग एक प्रकार थे दुनिया में हमारी पहचान भी था लेकिन साथ साथ एन्वारमेंट के नाम पर सेंकडों सुवाल या निशान भी थे राष्ट्रिय आंतराष्ट्रिय संस्ताएं नहीं नहीं सवाल उठाती रहती थी ये भारत सरकार का दाईक्व था कि उसमें कुछ चिंता करें मदद करें अलंग में काम करने वाले मजदूरों की जिंदगी में कुछ बदलाव आये उसके लिए कुछ करें लगातार कोशिश करने के बाद भी उस समय की भारत सरकार की निंद में नहीं उड़ा पाया था लेकिन आज जब हमें सेवा करने का मोका मिला है तो हमने अभी जपान के साथ लोगों को जपान जिरब बुलेट ट्रेंड के लिए याद रहता है वो लोग भूल जाते हैं कि जपान के साथ हम अलंग के विकास के लिए भी बड़ी योजना बना करके आड़के वड़ रहे हैं और उसके कारण अलंग के मेरे मद्गुर भाईयों बहनों की जिंदगी में बहुत बड़ा बड़ाव आने वारा ये जो बड़ाव की दिशाम ने पकड़ी विकास को जे नएने छेत्रों में सामान ने मानवी के जीवन को बड़ाव के लिए हम तोचिश कर रहे हैं उससे ये परणा माने वारा है मांगरोर और वेलावल हमारे परंपरा कर फिशिंग हब रहे अभी भारत के हमारे राश्पती जी आये थे मैं उनका बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने मांगरोर के अंदर इस काम को गती देने का एक बहुत बड़ा सिलान न्यास किया बहुत बड़ी योजना को आकार दिया ये फिशिंग हर्बर आने वाले दिनों में इस पूरा हमारा समुद्री ताट ब्लू एकोनामी के त्वारा तूरिजम की एकोनामी के त्वारा इंफास्ट्रक्टर के त्वारा आगे बढ़ रहा है उसके साथ साथ इमन रिसर्स डवलप्मेंट मानव संसाधन विकार्ष मैं गुजरात वासियों से एक बेंट सोगास देने की आज गोचना करना चाहता हूँ यह सिर्फ गुजरात को नहीं हिंदुस्तान को काम आने वाली बात है लेकिन हमारे समुद्रिक तटपे होगा और देव विमिद्वारी कामे होगा हमारे समुद्रिक तटकी सुरक्षा के लिए मरीन पॉलिस एक ऐसाक शेत्र है कि जिसको भारत बहुत ही आधुनिक बनाने की दिशा में काम कर रहा है सामान में पॉलिस से वहां की ट्रेनिंग अलग होगी क्योंकि समुद्रि में समुद्रिक तटपर पांच किलोमीटर के पूरी सुरक्षा की ववस्ता से वो जुड़े होंगे तो ऐसे देश भर के मरीन पुलिस ट्रेनिंग की इंस्टिटूट रिसर्ट इंस्टिटूट देश की सबसे बड़ी और सबसे पहली इंस्टिटूट ये देव भुमी द्वारिकाम है मोजब के पांथ बनाई जाएगी देश भर से जैसे जामनगर के अंदर हवाई यड़े पर हमारी एक ट्रेनिंग इस्टिटूट है एरफोर्स के लिए देश भर से लोग उसका लाब लेते हैं उसी प्रकार से ये देव भुमी द्वारिकाम है ये मरीन पॉलिस इंस्टिटूट हिंदुस्तान भर के पुलिस के लोगों के ट्रेनिंग का और ये भी अपने आप में एक ऐसी इंस्टिटूट जहां हजारों लोग रहते होंगे आना जाना चलता होगा कितनी बड़ी आर्थिक ववस्ता भी इसके साथ जुड़ी होगी इसका आप भली भातिय अंदाज कर सकते हैं भाईयों बहनों आप सब दिवाली की तैयारियों में लगे हुए हैं और गुजरात में दिवाली का परवबड़ा विशेश होता है व्यापार्वियों के लिए और विशेश होता है और मैंने आज देश भर के अख़बार देखे उसमें हिड लाइन है कि दिवाली पंदरा दिन पहले आ गई चारों तरह पे एक दिवाली का माहूल बन गया जलकव जब कल हमने जियस्ति के लिए अत्यन्त महत्वपुन नेने किये और हमने पहले दिन कहा था कि एक बान लागू करने के बाद तीन महें ने उसका ध्यन करेंगे और तीन महें में जहां जहां दिक्कत आती है व्यवस्ता की कमियां होगी टेकनलोजी की कमियां होगी नियमों की कठिनाईयां होगी रेट्स के समद में सिकायते होगी व्यापारी आलम के प्रैक्टिकल अनुभव में दिक्कत आती होगी क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि देश का वैपारी आलम रेटिपीजम पे फ़स जाए फाईलों पे फ़स जाए बाबुओं साहाब लोगिरी ये दोर हो जाए ये हम कभी हिंदुस्तान में नहीं चाहेंगे और इसलिए तीन महेने में जो भी जान करी आई उसके आधार पर कल हमारे विक्तमंत्री जी ने जी एस्टी काउंसिल में सबको मनवा करके बहुत बड़े एहन फैसले लिए और मुझे खुशी है कि एक स्वर्म हिंदुस्तान के हर कौने में इसका स्वागत हुआ है और यही तो देश की ताकत है जब एक सरकार पर विश्वाज होता है निर्णा के पीछे इमामदरी ने जर आती है तो देश कठिनाईयों के बावजुद भी जी जान से साथ जुड़ जाता है वो मैं अनुभव कर रहा हूँ और इसलिए मैं देश वाजियों का आभारी हूँ कि जी एस्टी में जो हमने और अधिक सिंपल टेस्क को और अधिक सिंपलर करने का प्रयास किया है उसका जो स्वागत हुआ है उसके लिए मैं उनका आभार अभिनन नर्वेक्त करता द्वारकाना भाईयों मैंनो भुगर्मा स्री कृष्णनी द्वारिका देश वासियन दुनिया भरना लोकोन इच्छा से कि समुद्रान अंदर जईने ओरिजिनल जे द्वारका नगरी से ये ने जरा हाथ रखिया हुए मैं किटला कि एक्सपर्ट लोकों ने काम स्वप्यू उचे कि आग केविरी ते कराए लोको पाने मा नीचे जईने भगवान स्री कृष्णनी जार जीवया रहा ये जरा एकाथ पत्थर ने भी हाथ रडाविज ने पाच्छावे आगों हिंदुस्तान या द्वारका मा लाइन लगय नोगू रही जाए विकास एमनेम ना थाए भाई द्रश्टी जोईए दिर्ग द्रश्टी जोईए संकल्प जोईए अने संकल्प ने चरिचार करवा माटे जी जाननी बाजी लगावी पड़े तैरे काम अने आजे देशना कोई पड़ खुडामा सामान्य मान्य मान्यमी नी प्रपेक्षा जे कि विकास थाए एनी अपेक्षा जे कि विकास ना फड़े ने मले एनी अपेक्षा कि एनी भावी पड़ी ने गरीमी मान जिन्दगी जीबी न पड़े आपनी कोशिस आजे कि भले कदाल आजनी पड़ी ने गरीमी मान जीबू पड़ी होए परन्तु एमना संतानों ने गरीमी मा जीवमा माटे मजबूर नवध हूँ पड़े एवी विकास ने यात्राने नवीव चाई पर लए यदी छे आजे समगर विश्वनु ध्यान भारत तरप गवज दुनिया ना लोकों या मुडी रोकाण करवा माटे उत्साहित थाया चे अगलाव्या चे अने आ दिज भाबतो देशना नवजवानों माटे रोजगार नी तकव भी करी रही चे देशना किसान ना जिवन मा बड़लावलावानी संभावना उप्यादा करी रही चे गुजरात नुँ गामडु सक्षम बने समर्थ बने एना माटे नी पहल करी रही अने इमा गुजरात आजे महत्वर्वी भूमिका अधा करी रही चे देशता अविकास मा गुजरात महत्वनी जबाबदारी नी भावी रही हुछे अने ना माटे गुजरात ता कोटी कोटी जनों ने हुँ बंदर करूचु अभिनंदर आपूजू यह मनों आभार व्यक्त करूचू अने गुजरात सरकार ने पण अविकास यात्रा ने तेज गती दिया आगल बदारवा बदल रुरेपुर्वक खुबक अभिनंदर आपूजू जय द्वार कादीश जय द्वार कादीश जय द्वार कादीश खुब-खुब आभार माननिय प्रश्चू